गुड मॉर्निंग स्टूडेंट हम लोग अभी अलग अलग वीडियो में सामाजिक अनुसंधान के ऊपर चर्चा कर रहे हैं, जिसमें हम अनुसंधान के प्रकारों के बारे में चर्चा कर रहे थे। आज हम पढ़ेंगे Action Research, अर्थात Kriyatmak shodh। Kriyatmak shodh किसे कहते हैं? Kriyatmak shodh के क्या प्रकार हैं? और <clears throat> सामाजिक अनुसंधान के अंदर जो क्रियात्मक जो शोध है उसका किस तरह से उपयोग होता है या किस तरह से सामाजिक अनुसंधान में क्रियात्मक शोध का क्रियान्वयन किया जाता है, इसके ऊपर हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो हमें यह जान लेना आवश्यक है कि जो क्रियात्मक जो शोध है वह व्यावहारिक शोध का ही एक प्रकार है, जो हमने कल चर्चा की थी व्यावहारिक शोध के बारे में। क्रियात्मक शोध लगभग तीस वर्ष पहले इसका जो ईजाद है या जो इस अवधारणा को मूर्त रूप देने का जो प्रयास किया वह अमेरिका में हुआ। अमेरिका के प्रोफेसर कोलियर लेविन और स्टेफन कोरी ने क्रियात्मक शोध को मूर्त रूप दिया। इन लोगों की मान्यता थी कि जो क्रियात्मक जो शोध हैं उसके माध्यम से सामाजिक संबंधों को अच्छा बनाया जा सकता है। बच्चों, हम लोग हमारे आसपास जो सामाजिक व्यवस्था देखते हैं उसमें कई तरह की व्याधि की ये समस्याएं हैं। अर्थात व्याधि की समस्याएं किसे कहते हैं? जो समाज को विघटित करती है या विघटन करने का काम करती है, अर्थात जो समाज को तोड़ने का काम करती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं समाज में सामाजिक समस्याएं बहुत सारी है, जैसे अपराध, बाल अपराध, वेश्यावृत्ति, गंदी बस्तियां आदि। इन सबको हम सुधार करने के लिए जिस शोध का प्रयोग करेंगे वह Action Research या उसे हम लोग क्रियात्मक शोध कहते हैं। समाजशास्त्री गुडे एंड हार्ट, जिन्होंने अपनी पुस्तक मेथड्स ऑफ सोशल रिसर्च में परिभाषा दी है क्रियात्मक शोध की। पुस्तक का नाम याद रखना आवश्यक है क्योंकि कई बार परीक्षा में पुस्तक पूछी जाती है। पुस्तक का नाम है methods in social research. Goode and Hart कहते हैं कि क्रियात्मक शोध उस कार्यक्रम का एक भाग है जिसका लक्ष्य मौजूदा दशाओं में परिवर्तित करना होता है, चाहे वह गंदी बस्तियों की दशाएं हो, प्रजातीय तनाव हो, पूर्वाग्रह हो या किसी संगठन की प्रभावशीलता हो। तो इस परिभाषा से यह स्पष्ट होता है कि कोई भी ऐसा कार्यक्रम या कोई भी ऐसी योजना जब हम वर्तमान जो दशाएं हैं, अर्थात वर्तमान जो समस्याएं हैं, उनमें परिवर्तन करना चाहते हैं, उनमें सुधार लाना चाहते हैं, तो हम क्रियात्मक शोध का प्रयोग करते हैं। अर्थात हमारा लक्ष्य किसी भी व्यक्तियों या समूह से संबंधित परिवर्तन लाना और सुधार लाना होता है, सिर्फ उनका अध्ययन करना नहीं होता है, तो उसे हम क्रियात्मक शोध के अंतर्गत रहते रखते हैं।
अब सभी विद्वानों के आधार पर जो मूल बात है वो यह होती है Kriyatmak shodh में किसी सामाजिक समस्या या घटना के क्रियात्मक पक्ष पर ही ध्यान केंद्रित किया जाता है। हम जो शोध करते हैं उनसे जो निष्कर्ष प्राप्त होते हैं उसमें सामाजिक अवस्थाओं में परिवर्तन लाने की योजना एक भाग के रूप में प्रयोग की जाती है। परिवर्तन तात्कालिक या भविष्य किसी भी तरीके से हो सकता है, तो उसे Kriyatmak shodh नाम दिया जाएगा। यदि हम शिक्षा जो प्रणाली है उसमें आमूलचूल परिवर्तन लाना चाहते हैं और कोई शोध कार्य अगर हमने हाथ में लिया है या कोई शोध कार्य के जरिए हम लोग काम करना चाहते हैं, तो उनके जो शोध कार्य किया है उसके जो प्राप्त निष्कर्ष हैं उनको लागू करने के लिए हमें Kriyatmak shodh का ही सहारा लेना होगा। इसी तरह से जो बाल अपराधी हैं उनको सुधारने के लिए भी हमें Kriyatmak shodh का सहारा लेना होगा, क्योंकि Kriyatmak shodh में हम लोग क्या करते हैं कि जो कारण है घटना के पीछे छुपे उनको पता करते हैं और उसका निदानात्मक उपाय करते हैं। अब इसी तरह से आपने देखा होगा शहरों के आसपास जो गंदी बस्तियां हैं वो गंदी बस्तियां बस जाती है और वहाँ पे अनेक तरह की समस्याएं होती है, बाल अपचारी पैदा हो जाते हैं, वेश्यावृत्ति की समस्या होती है, वहाँ पर उनके रहने की, खाने की, पर्याप्त रोशनी की, आवास की जो व्यवस्थाएं होती है उन सब में सुधार करने के लिए या उन सब की जो यथार्थ रिपोर्ट प्रस्तुत करनी होती है उसके लिए Kriyatmak shodh ही सबसे कारगर है। कुल मिलाकर किसी भी सामाजिक दशा, स्थिति या समस्या को बदलने, उसमें सुधार करने या उसके लिए कुछ साधन अगर खोज निकालना चाहते हैं तो हमें Kriyatmak shodh का ही सहारा लेना होता है। इसमें समस्या से संबंधित जो है वो सामग्री को एकत्रित करना होता है और समस्या के निवारण के लिए प्रयत्न करना होता है। Kriyatmak shodh में परिवर्तन जो है वो नियोजित तरीके से किया जाता है। जो भी व्याधि की समस्या है उसकी परिस्थितियों को नियंत्रित करना होता है। उसके बाद जो भी सुधार या कल्याण के कार्य हैं उनके समाधान खोज निकालने होते हैं। कई तरह की समस्याएं हैं, जैसे बंधुआ मजदूरों की समस्याएं हैं, भूमिहीन कृषकों की समस्याएं हैं, कृषि श्रमिकों की समस्याएं हैं, समाज में अन्य कई दुर्बल वर्ग की समस्याएं हैं, उन्हें हल करने के लिए और चहुमुखी विकास या उनको मुख्य धारा से जोड़ने के लिए, उन्हें आगे बढ़ाने की दिशा तय करने के लिए, उनके सामाजिक कल्याण को सफलतापूर्वक संचालित करने के लिए हमें Kriyatmak shodh का ही सहारा लिया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि Kriyatmak shodh के माध्यम से ही हम यथार्थ ज्ञान या वास्तविकता का पता लगा सकते हैं और वास्तविकता का पता लगाने के बाद हम उनमें आवश्यक सुधार की बात कर सकते हैं निष्कर्ष के आधार पर। तो कुल मिलाकर हमने जो इतना डिस्कस किया उसका यही आधार है कि जो Kriyatmak shodh है वो सामाजिक समस्याओं से संबंधित है।
इसमें समस्याओं के अध्ययन के लिए वैज्ञानिक विधि का प्रयोग किया जाता है। वैज्ञानिक विधि के द्वारा तथ्यों का संकलन किया जाएगा। तथ्यों के संकलन के बाद में उनका वर्गीकरण किया जाएगा, सारणीयन किया जाएगा और उसके बाद उनकी जो अंतिम निष्कर्ष निकलेगा उसके आधार पर कार्य योजना बनाकर उनमें परिवर्तन लाने का और जो व्याधि की जो समस्याएँ हैं या विघटनात्मक जो समस्याएँ हैं या जो समाज को तोड़ने वाली जो समस्याएँ हैं उनका समाधान का प्रयास किया जाता है। कुल मिलाकर जो Kriyatmak shodh है <clears throat> वह जो है वो सामाजिक समस्याएँ हैं उनको सुधार करने का काम करता है। समस्याओं का निराकरण, सामाजिक परिवर्तन की दिशा तय करना, सामाजिक नियोजन, समाज कल्याण आदि संबंधित जो कार्यक्रम है वही Kriyatmak shodh के अंतर्गत आते हैं। Kriyatmak जो shodh है उसके तीन प्रकार बताए गए हैं। पहले निदानात्मक Kriyatmak shodh, दूसरा सहकारी Kriyatmak shodh, तीसरा प्रयोगात्मक Kriyatmak shodh। तो जब निदानात्मक Kriyatmak shodh की बात करते हैं तो इसमें भी तीन तरह के जो शोध हैं उसमें निदानात्मक में किसी भी निदान करना, अर्थात जब कभी कोई भी अनुसंधान करता किसी भी समस्या को लेकर या किसी भी व्याधि की समस्या को लेकर उसके निदान ढूँढने का प्रयास करता है, उसे हम लोग निदानात्मक Kriyatmak shodh कहते हैं। निदानात्मक Kriyatmak shodh में माना कि जो अनुसंधान करता है वह गंदी बस्तियों में जाता है, उनके आवास की जो समस्याएँ हैं, उनकी जो रहन सहन खान पान की जो समस्याएँ हैं, उनके वहाँ जो गंदगी की समस्या है, उन सबको अगर वो किसी सरकारी एजेंसी के माध्यम से हटवाना चाहता है तो उसकी एक तथ्यात्मक रिपोर्ट उसको पेश करनी पड़ेगी कि यहाँ पर क्या-क्या समस्याएँ हैं। उन सब के लिए जब वो निदान प्रस्तुत करता है या जब वो सुझाव देता है, उनको निदान कराना चाहता है, तो निदानात्मक Kriyatmak shodh में आता है। दूसरा जो है वह सहकारी Kriyatmak shodh। स्टूडेंट्स, बहुत सारे ऐसे तरह के शोध होते हैं जो सिर्फ सामाजिक कल्याण से संबंधित होते हैं। सामाजिक कल्याण के कई तरह की योजनाएँ आती है, उन योजनाओं का किस तरह से जो है क्रियान्वयन हो रहा है या नहीं हो रहा है, या वास्तविक जो लोग हैं उन तक उन योजनाओं का फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है। सरकारें कई योजनाएँ लागू करती है और उन योजनाओं का फ़ायदा जो वास्तविक जो पीड़ित लोग हैं या वास्तविक जो हकदार लोग हैं उन तक नहीं पहुंच पाता है और बीच में दूसरे लोग अपने रसूख का फ़ायदा उठाकर उस योजनाओं का जो है उपयोग कर लेते हैं। तो इस तरह के जो शोध है क्रियात्मक, वो सहकारी Kriyatmak shodh जो सामाजिक कल्याण से संबंधित हैं, अर्थात जो भी सरकारी योजनाएँ आ रही है या कोई भी जो लोकल गवर्नमेंट बॉडी है या कोई भी विकास से संबंधित जो काम है, उनका जनता तक वास्तव में वास्तविक जो हकदार है वहाँ तक पहुँचा या नहीं पहुँचा, या वहाँ की क्या आवश्यकता है, उसके आधार पर जो शोध किया जाता है वह सहकारी Kriyatmak shodh के अंतर्गत आता है। तीसरा है प्रयोगात्मक Kriyatmak shodh। अब इसके नाम से ही स्पष्ट है कि जहाँ पर वैज्ञानिक विधियों के द्वारा प्रयोग, अर्थात आपने देखा होगा एक्सपेरिमेंटल जो रिसर्च हमने पढ़ा कि जहाँ कभी हम परिवर्तन करना चाहते हैं तो वहाँ पर हम दो समूहों को, अर्थात एक समूह को नियंत्रित और एक को अनियंत्रित, अर्थात कुछ भी परिवर्तन एक समूह में नहीं करते हैं और एक समूह में हम प्रचार प्रसार करके और परिवर्तन करना चाहते हैं। तो इस तरह का जब हम प्रयोग के माध्यम से परिवर्तन लाने या निदान करने का प्रयास करते हैं या समस्या के समाधान का प्रयास किया जाता है तो उसे हम प्रयोगात्मक Kriyatmak shodh कहते हैं। इस प्रकार जो सामाजिक अनुसंधान है उसमें Kriyatmak shodh का बहुत अधिक महत्व है। यह वैज्ञानिक विधि जो है उनमें प्रयुक्त होने वाले सभी चरणों का प्रयोग इसमें किया जाता है। कुल मिलाकर जो संक्षेप में हम कह सकते हैं कि क्रियात्मक जो शोध है वह तत्कालिक उपयोग पर ध्यान दिया जाता है, इसके सिद्धांत के विकास के ऊपर ध्यान नहीं दिया जाता है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण को की पालना करते हुए जो समस्याएँ हैं उसका समाधान करना, सामाजिक परिवर्तन को दिशा देना, सामाजिक नियोजन और सामाजिक कल्याण से संबंधित कार्यक्रमों को क्रियान्वयन के ऊपर जो है वो Kriyatmak shodh में ध्यान दिया जाता है। कुल मिला के सुधारात्मक जब भी कोई काम करना हो या व्याधिकीय या विघटनात्मक जो समस्याएँ हैं समाज में उनके समाधान या निदान की जब कोई बात हो या उसका कुछ कार्य करना हो तो Kriyatmak shodh का प्रयोग किया जाता है। Kriyatmak shodh के अंदर जो स्टूडेंट क्वेश्चन बनते हैं वह सबसे पहला तो शॉर्ट जो क्वेश्चन बनता है वह यह है कि Kriyatmak shodh किसे कहते हैं या Kriyatmak shodh को समझाइए। दूसरा बनता है कि Kriyatmak shodh के कितने प्रकार हैं, तो आपको शॉर्ट क्वेश्चन में उसको शॉर्ट आंसर देना है। एक जो मैंने बताया आपको गुड एंड हार्ट की जो पुस्तक है मेथड्स इन सोशल रिसर्च, यह कई परीक्षाओं में पूछी जाती है, तो इसे आपको ध्यान रखना है। गुड एंड हार्ट की पुस्तक मेथड इन सोशल रिसर्च। बड़े क्वेश्चन में जब आपको पूछेगा दस नंबर में, तब वो पूछेगा कि Kriyatmak shodh को समझाइए, तो आपको इनके तीनों प्रकार, अर्थ, परिभाषा समझानी है। इस वीडियो में हम Kriyatmak shodh को समझे हैं। अब आगे वाले वीडियो में एक जो शोध बाकी रह गया है मूल्यांकनात्मक शोध, उसको हम समझेंगे। इसके बाद कोई अन्य चैप्टर लेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।